और इस बीच पटना से बड़ी खबर है, जहां दोनों डिप्टी सीएम की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। दोनों को जेड प्लस श्रेणी की सुरक्षा दी गई है। samrat chaudhary, विजय सिन्हा को जेड प्लस bihar सरकार ने अनुशंसा की थी। पहले से दोनों को वाई श्रेणी की सुरक्षा थी और अब इस सुरक्षा में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। दोनों को जेड प्लस की सुरक्षा दे दी गई है। दोनों bihar के deputy C M samrat chaudhary, Vijay Sinha, जिनको अब जेड प्लस की सुरक्षा मुहैया कराई जाएगी। bihar सरकार ने इसकी अनुशंसा की थी और पहले से दोनों को वाई श्रेणी की सुरक्षा मुहैया थी। तो देखिए, दस फरवरी से bihar विधानमंडल का बजट सत्र शुरू होगा। पहले ही दिन दस फरवरी को एन डी ए सरकार का फ्लोर टेस्ट होगा, जिसमें सीएम nitish kumar बहुमत साबित करेंगे। बारह फरवरी को बजट पेश होगा। राज्यपाल के अभिभाषण से इस सत्र की शुरुआत होगी। दस फरवरी को सुबह साढ़े ग्यारह बजे अभिभाषण होगा। संयुक्त सदन में राज्यपाल का अभिभाषण होगा। पहले दिन आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट पेश किया जाएगा। तो दस फरवरी को सुबह साढ़े ग्यारह बजे अभिभाषण और दस फरवरी को सरकार का फ्लोर टेस्ट भी होना है। पहले दिन आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट पेश की जाएगी। तो bihar विधानमंडल के बजट सत्र की शुरुआत होनी है और इस बीच सरकार को बहुमत भी साबित करना है। nitish kumar ने इंडिया अलायंस का साथ छोड़ा तो जे डी यू का तीर सीधे कांग्रेस के पंचे पर जा लगा। मल्लिकार्जुन खड़गे से लेकर राहुल गांधी तक नीतीश पर निशाना साध रहे हैं। आखिर क्यों निशाना साध रहे हैं, रिपोर्ट में समझिए। न्याय यात्रा को लेकर bihar के सीमांचल पहुंचे राहुल गांधी के तेवर के जरिए।
केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी ई डी अपनी जांच तेज कर दी है। जांच एजेंसी पूरी तरह एक्शन मोड में है। सोमवार को पटना में लालू प्रसाद से करीब दस घंटे तक पूछताछ हुई, तो मंगलवार को बारी थी उनके बेटे तेजस्वी यादव की। लैंड फॉर जॉब केस में तेजस्वी यादव से सवालों की बौछार की गई। पटना में ई डी दफ्तर के अंदर तेजस्वी से सवाल पर सवाल दागे जा रहे थे, तो बाहर का नजारा कुछ ऐसा था। आर जे डी के नेता और कार्यकर्ता ई डी दफ्तर के बाहर धरने पर बैठ गए। मीसा भारती, मनोज झा, शक्ति यादव, सुनील सिंह, श्याम रजक, अब्दुल बारी सिद्दीकी, कई ऐसे आर जे डी नेता घंटों ई डी के दफ्तर के बाहर जमा रहे। केंद्रीय जांच एजेंसी के खिलाफ आक्रोश किस कदर है वो आर जे डी नेताओं के बयान से समझिए।
खुल्लम खुल्ला एजेंसियों का इस्तेमाल हो रहा है उन दलों के खिलाफ जो दल भाजपा के खिलाफ मजबूती से लड़ रही है, भाजपा की विचारधारा को नहीं मान रही है। लालू प्रसाद जी की सेहत के संदर्भ में देश जानता है और ये चार और चौबीस का डर है। bihar ही नहीं पूरे उत्तर भारत में ये अपमान।